गेहूँ की सरकारी खरीद फरवरी के अंत तक हो सकती है बंद। हालाँकि सरकार ने पहले संकेत दिया था कि खुले बाजार बिक्री योजना के तहत बल्क खरीदारों के लिए केंद्रीय पुल से गेहूँ की बिक्री 15 मार्च 2024 तक जारी रखी जाएगी, लेकिन अब इसे फरवरी के अंतिम सप्ताह से बंद करने की संभावना है। फरवरी के अंत तक इसकी प्रक्रिया जारी रहेगी। दरअसल 28 जून 2023 से 21 फरवरी 2024 तक भारतीय खाद्य निगम द्वारा इस योजना के अंतर्गत अठासी लाख चालीस हजार टन गेहूँ बेचा गया है। मिलर्स प्रोसेसर्स इसकी खरीद में भारी दिलचस्पी दिखा रहे हैं क्योंकि गेहूँ अपेक्षाकृत सस्ता है। वहीं मिली जानकारी के अनुसार इस योजना को आरंभ करने का सरकार का उद्देश्य घरेलू प्रभाग में गेहूँ की सप्लाई और उपलब्धता बढ़ाना और कीमतों में तेजी पर अंकुश लगाना था। इस उद्देश्य से काफी हद तक सफलता भी मिली है। वहीं थोक और खुदरा बाजार में गेहूँ का भाव लगभग स्थिर हो गया है, जबकि अगले महीने से कुछ राज्यों में गेहूँ की नई फसल की कटाई तैयारी शुरू होने वाली है। सरकार ने राज्यों के खाद्य सचिव की एक बैठक अगले सप्ताह बुलाई है, जिसमें गेहूँ खरीद के तौर तरीकों पर विचार किया जाएगा। राज्यों से प्राप्त रिपोर्ट और आंकड़ों के आधार पर गेहूँ की खरीद का लक्ष्य भी निर्धारित किया जाएगा। गेहूँ का न्यूनतम समर्थन मूल्य इस बार बढ़ाकर बाईस सौ पिचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल तय किया गया है। वहीं सरकार को गेहूँ की पैदावार और खरीद में अच्छी बढ़ोतरी होने का भरोसा है। उन्हें यह भी उम्मीद है कि खुले बाजार बिक्री योजना के बंद होने के बाद भी आगे गेहूँ के दाम में जबरदस्त बढ़ोतरी नहीं होगी, क्योंकि व्यापारियों के लिए भंडारण सीमा लागू है और सरकारी खरीद के लिए व्यापक इंतजाम किए जा चुके हैं। कृषि मंत्रालय ने 2023-24 के रबी सीजन में 1140 लाख टन गेहूँ के रिकॉर्ड उत्पादन का अनुमान लगाया है। Bureau report, market times TV.